फ्रंट लाइन की ओर बढ़ते हुए हम बरफीले तूफान से जूजते हुए निकले उस शहर की ओर जिसने रूस का रास्ता रुक रखा है आम नागरिक मिकुलाइफ के बाहरी इलागों में जमा है और इस अफरा तफरी से बच कर भाग रहे है ये धमाके काफी तेज होते है खास कर रात में भीशन और जान लेवा रूसी सैनिक इस शहर से निकलने के रास्तों को तबह कर रहे हैं ताकि वो पूरे काला सागर तट पर कबजा कर सके लेकिन मिकुलाइफ बाधा बन रहा है हमने अभी थोड़ी दूरी पर कुछ तोपों की आवाज सुनी और फिर हवा तैयार कर रहे हैं इस विद्रोह को स्थानिय गवर्नर का भी साथ मिला है उन्होंने हम से कहा कि फिलहाल रूसी यहां मात खा रहे हैं हमलों में घायल कुछ लोग अब भी इस हालत में नहीं हैं कि उन्हें कहीं और ले जाए जाए एक रात में धाई सो लोग मारे गए इस बीच रूसी सैनिक अपने रूटीन पर जमे हुए हैं जटके और डर कोई भी हतियार ऐसा नहीं है जो बिना किसी निशाने के हो आस पडोस के नागरिकों के बीच ऐसा डर भरा है जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यह बस शुरुवात है क्योंकि रूसी सैनिक शहर में घुसने में नाकाम रहे हैं इसलिए वो यहां भी वही कर रहे हैं जो उन्होंने यूकरेन के दूसरे हिस्सों में किया है और सीधे तोर पर हवाई हमले बढ़ा दिये गए हैं हमलों में ये महिला बच गई लेकिन उसके शहर का भाग्य अब भी अंधेरे में है Andrew Harding, BBC News